हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत करती हूँ DNP India में। इस वक्त की 10 बड़ी खबरों से हम आपको रूबरू कराएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला। कुशीनगर के नौरंगिया गांव में बीती रात हुए दर्दनाक हादसे में 13 महिलाओं की मौत हो गई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस हादसे पर दुख जताया है। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि घायलों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की है। नौरंगिया टोला गांव में बुधवार को रात हादसे में मृतकों की संख्या 13 हो गई। जिला प्रशासन ने इस हादसे में मृतक आश्रितों को जिला प्रशासन ने 4-4 लाख रुपए आर्थिक सहायता देने की घोषणा करने के साथ घायलों के निःशुल्क इलाज की भी व्यवस्था की है। देश में कोरोना के केस लगातार कम हो रहे हैं। केंद्र सरकार ने अब राज्य सरकारों को कोविड प्रतिबंधों में ढील देने की सलाह दी है। बता दें कि 24 घंटे में देश में कोरोना के 30,757 नए मामले सामने आए हैं। पंजाब विधानसभा चुनाव के मतदान से 3 दिन पूर्व कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी ने पार्टी हाईकमान पर तीखा हमला किया है। मनीष तिवारी ने कहा है कि वो पार्टी के किराएदार नहीं बल्कि हिस्सेदार है। कर्नाटक में हिजाब को लेकर विवाद थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। वहीं बुधवार को भी हाईकोर्ट में हिजाब मुद्दे पर दलीलें रखी गई, लेकिन हाईकोर्ट में शैक्षणिक संस्थानों में हिजाब प्रतिबंध को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर आज फिर से सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से ये बात बताने को कहा है कि सशस्त्र बलों में कितने कर्मियों को मॉडिफाइड एश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन मिला है, कितने कर्मी एश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन में हैं और अगर अदालत OROP में MACP को भी शामिल करने को कहे तो वो वित्तीय आवंटन कितना होगा। जम्मू कश्मीर के कटरा में गुरुवार को सुबह भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। हालांकि झटकों की तीव्रता अधिक नहीं थी। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने ये जानकारी रिएक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 3.5 मापी गई है। पाकिस्तान में पेट्रोलियम उत्पादनों की कीमतों में फिर से इजाफा हुआ है। पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल में 12.03 रुपये प्रति लीटर तक की बढ़ोतरी हुई है, जिससे पाकिस्तान की जनता में काफी आक्रोश है। जनता ने पेट्रोल उत्पादों की बढ़ती कीमतों पर इमरान सरकार के खिलाफ अपना गुस्सा व्यक्त किया है। भारत का पड़ोसी मुल्क नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियों में है। इसकी दो प्रमुख वजह है। हाल में नेपाल सरकार ने पहली बार दावा किया कि चीन उसके इलाके में हस्तक्षेप कर रहा है। उधर द्विपक्षीय संबंधों पर पूर्ण विचार करने की अमेरिकी धमकी से नेपाल में चिंता गहरा गई है।
ब्राजील में 3 दिन में 3 घंटे के अंदर 25.8 सेंटीमीटर बारिश हुई है, जो इससे पहले के 30 दिन में हुई बारिश के बराबर है। रूस गए ब्राजील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो ने अपने मंत्रियों को बारिश के कारण प्रभावित हुए लोगों की तत्काल मदद करने के निर्देश दिए हैं। खबरों की और जानकारी के लिए देखते रहिए DNP India. तब तक के लिए नमस्कार।